Hello friends, welcome to Kaushal Narwal classes. मैं हूं आपका दोस्त आपका भाई kaushal narwal. आज हम करने वाले हैं determiners. Determiners के अंदर आज हम करेंगे some और any को। देखो determiners है ना, one of the most important topics है जो आपके पेपर में आने वाला है। आपका इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में कौन कौन सा है जो ग्रामर में आपको बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है और डीपली आपको पढ़ना है। determiners है, प्रेपोजिशन है, फ्रेजल वर्ब्स है, subject verb agreement and tenses. ये आपके बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो पेपर में आएंगे ही आएंगे और इन सभी के आपको भरपूर तैयारी करनी है और टेस्ट देने हैं। और टेस्ट कहाँ दे सकते हैं? kaushal narwal classes ऐप को डाउनलोड करेंगे, वहां पे आपको हर टॉपिक पे बहुत सारे टेस्ट मिल जाएंगे विद प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। अब है ना, बहुत सारे बच्चों का फोन आता है और बात करते हैं, अपनी अपनी प्रॉब्लम्स बच्चे बताते हैं, शेयर करते हैं, सॉल्यूशन करने की बात करते हैं। उस सभी बातों का एक ही निष्कर्ष निकल के आता है। क्या आता है भाई? देखो बच्चे टेस्ट देते नहीं है डायरेक्टली, है ना, पढ़ते रहते हैं। सिर्फ पढ़ने से है ना एवरेज मार्क्स आते हैं। मैंने कई बार हर बच्चे को बोलता हूँ और आपको भी आज बोल रहा हूँ, क्योंकि आज मैं तीन या चार बच्चों से बात कर चुका हूँ और सबको यही प्रॉब्लम आ रही है, कल सर स्कोर नहीं बढ़ रहा। स्कोर कैसे बढ़ेगा भाई? टेस्ट देने से बढ़ेगा। टेस्ट आप कहीं से भी दो या ऐप से भी दे सकते हो। देखो फॉर एग्जाम्पल एक आपने एडजेक्टिव का टेस्ट दे दिया जिसमें फिफ्टी ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस थे, ट्वेंटी फाइव में से आपका स्कोर आता है मान लो फिफ्टीन। ये जो फिफ्टीन स्कोर आया है ना, यानी कि ये फिफ्टीन क्वेश्चंस के कॉन्सेप्ट आपके हंड्रेड परसेंट क्लियर हैं, इनको बार बार पढ़ने की जरूरत नहीं है। क्लियर जो नहीं है वो है टेन क्वेश्चंस जो आपके गलत हुए हैं। टेस्ट बच्चे दे देते हैं, दोबारा उसको छेड़ते ही नहीं है। ये जो टेन क्वेश्चंस गलत हुए हैं ना, सबसे पहले आपको इनको इनके नोट्स बनाने चाहिए, इनको अच्छे से आपको अपने नोटबुक में लिखना चाहिए कि इस इस क्वेश्चन के अंदर कौन सा कंसेप्ट लगा है और किस तरीके से मैं इस क्वेश्चन को टैकल करूंगा। उसके बाद इस पेपर को जब तक बार बार देना चाहिए तब तक आपके पच्चीस में से पच्चीस नहीं आ जाते। बहुत सारे बच्चे सिर्फ एक बार टेस्ट देते हैं, सिर्फ एक बार टेस्ट देने से कंसेप्ट और क्वेश्चन का लॉजिक आपको समझ नहीं आता है, तो बार बार वो टेस्ट दीजिए, तब तक दीजिए तब तक आप हंड्रेड परसेंट स्कोर ना करें, आपको फायदा होगा, आपका स्कोर हंड्रेड परसेंट बढ़ेगा। चलिए शुरुआत करते हैं determiners की। अब determiners क्या होते हैं, कैसे दिखते हैं, कैसे यूज होते हैं, सारी बातें बड़े डिटेल से हम करेंगे इसके अंदर। देखो determiners क्या होते हैं, देखो इस इसके नाम से ही पता चलता है, डेफिनेशन पे मैं नहीं जाऊंगा, डायरेक्टली कॉन्सेप्ट बताने की कोशिश करता हूँ। ये डिटरमाइन करते हैं, डिटरमाइन यानी कि ये पहचानते हैं, ये क्वांटिफाई करते हैं, या ये मैं कह सकता हूं ये बताते हैं। किसके बारे में बताते हैं? बेसिकली ये हमेशा नाउन से पहले लगते हैं, तो ये डिटरमाइन करते हैं नाउन को और नाउन का रेफरेंस देते हैं, या नाउन को, नाउन या नाउन इक्विवेलेंट फ्रेज को ये बताते हैं, डिटरमाइन करते हैं किस तरीके से कि वो कैसा आना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे ए लगा दिया, ए बॉय, ठीक है, the boy, ठीक है, some बॉयज, ठीक है, उसके बाद मैंने लगा दिया मैनी बॉयज, ठीक है, यहां पे फिर मैंने लगा दिया ईच बॉय, उसके बाद लगा दिया my boy. तो मैंने यहाँ पे एक ही नाउन लिया है और इस नाउन को अलग अलग तरीके से डिटरमाइन करने की कोशिश की है। यहाँ पे देखिए, पहले में देखो मैंने कर, किया कि मैनी बॉयज, यानी कि एक से ज्यादा। जब भी मैनी डिटरमिनर का मैं यूज करूंगा ना, हमेशा प्लरल काउंटेबल नाउन का हमें मैं इसके साथ यूज करूंगा, यानी कि जहां पे भी मैनी मैं लगाऊंगा तो नाउन को कैसे आइडेंटिफाई करूंगा, इसके बाद प्लरल नाउन आना चाहिए, यानी कि नाउन की प्लरल नंबर में वो कैसा होना चाहिए, प्लरल होना चाहिए। आ बॉय, आ बॉय हमारे यहाँ पे क्या कर रहा है, ये आ है जो है ये हमारा इनडेफिनेट आर्टिकल है। कैसा आर्टिकल है? इनडेफिनेट आर्टिकल है, यानी कि ये नाउन को कैसे डिटरमाइन कर रहा है कि ये हमारा जो नाउन है वो इनडेफिनेट है, यानी कि अननोन है, यानी कि इसके बारे में मुझे पहले से कोई भी जानकारी नहीं है। तो किसी भी नाउन को आर्टिकल के जरिए जब हम आर्टिकल ए या एन का यूज करते हैं तो वो एक डिटरमिनर है, और वो कैसे उसको आइडेंटिफाई करता है, क्या वो डेफिनेट है या इनडेफिनेट है। जैसे कि आर्टिकल the जो है हमारा, ये डेफिनेट आर्टिकल है, और इस बॉय को कैसे आइडेंटिफाई कर रहा है, कैसे डिटरमाइन कर रहा है कि वो हमारा डेफिनेट है या नहीं है। Some बॉयज, रैंडम कोई भी बॉयज हो सकते हैं, अनसर्टेन हमारी अनसर्टेन हमारी क्वालिटी है इन बॉयज की, कोई भी बॉयज हो सकते हैं। ईच बॉय, यानी कि हम यहाँ पे हर पर्टिकुलर बॉय को डिटरमाइन कर रहे हैं। My boy, यानी कि हम इस बॉय के ऊपर पोसेशन दिखा रहे हैं, पोजेशन दिखा रहे हैं कि ये किसके अधिकार क्षेत्र में है, ये मेरे अधिकार क्षेत्र में। तो किसी भी एक नाउन को रेफर करने के लिए, किसी भी एक नाउन को डिटरमाइन करता है, उसकी क्वालिटीज बताता है क्या determiners. सर क्वालिटी तो एडजेक्टिव भी बताता है, तो एडजेक्टिव और डिटरमिनर में क्या फर्क है? भाई बहुत सारे फर्क है। देखो एडजेक्टिव कितने भी लगाए जा सकते हैं एक नाउन से पहले, एक नाउन की क्वालिटी बताने के लिए, उसको क्वालिफाई करने के लिए, उसको मॉडिफाई करने के कितने भी एडजेक्टिव्स लगाए जा सकते हैं, लेकिन determiners के साथ ऐसा नहीं है। वो एक मिनिमम लिमिट के अंदर ही हम उसको लगा सकते हैं। दूसरा, एडजेक्टिव्स की हम डिग्रीज बना सकते हैं, ठीक है, एडजेक्टिव की डिग्रीज बना सकते हैं, good, better, best, smart, smarter, smartest, लेकिन डिटरमिनर के साथ ऐसा नहीं हो सकता। क्या आपने किसी आर्टिकल या ईच या एवरी या मैनी इनका कभी भी आपको कंपैरेटिव डिग्री या सुपरलेटिव डिग्री बनते हुए देखा? नहीं। ये तो बल्कि उन एडजेक्टिव का की मदद से ही किसी एक नाउन को डिटरमाइन करने की कोशिश करते हैं। तो बेसिकली डिटरमाइन क्या है, एक ऐसे वर्ड्स हैं जो क्या करते हैं, एक पर्टिकुलर क्लास को रेफर करते हैं किसी नाउन या आ, किसी नाउन या किसी नाउन फ्रेज से पहले लगकर उसको क्या करते हैं, एक पर्टिकुलरली डिटरमाइन या डिफाइन करने की कोशिश करते हैं। बात समझ में? फॉर एग्जाम्पल मैंने आपके सामने इस बॉय नाउन को बहुत अलग अलग तरीके से डिटरमाइन करने की कोशिश की है। बात समझ में आई? और ध्यान से समझते हैं और अच्छे से समझते हैं। जैसे कि my first car that strange house, यहाँ पे इस कार को कैसे डिटरमाइन किया है, माय से। तो माय यहाँ पे क्या बता रहा है, possession, and that strange car यानी कि यहाँ पे इस हाउस को क्या कर दिया है, पॉइंट आउट कर दिया है। क्या कर दिया, पॉइंट आउट कर दिया कि वो वाला जो हाउस है वो क्या है, स्ट्रेंज है। अंडरस्टूड। चलिए आगे करते हैं। टाइप्स ऑफ डिटरमाइन की determiners की बात करते हैं। आर्टिकल्स को determiners बोला जाता है, article a and the. Possessive adjective जो होते हैं बेसिकली ये सारे के सारे क्या होते हैं, पोसेसिव एडजेक्टिव्स। क्या होते हैं, पोसेसिव एडजेक्टिव्स होते हैं। ठीक है, तो पोसेसिव एडजेक्टिव्स जो होते हैं उनको भी क्या बोला जाता है, determiners बोला जाता है। डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव्स को भी डिटरमिनर बोला जाता है। क्वांटिफायर्स जो some, any, no, little, few, जैसे कि little, a little, the little, आप बड़े कंफ्यूज रहते हैं, सारे पढ़ाएंगे, इन सभी को भी क्या बोला जाता है, determiners बोला जाता है। डिस्ट्रीब्यूटिव हो गया आपका, डिस्ट्रीब्यूटिव एडजेक्टिव इन्हें हम कहते हैं। डिस्ट्रीब्यूटिव एडजेक्टिव यानी कि ईच, एवरी, आइदर, नाइदर, इन सभी को हम क्या बोलते हैं, determiners बोलते हैं। इंटेरोगेटिव्स जैसे कि which house, which car, what question, और या हुज हाउस या हुज डॉग, तो ये भी हमारे क्या किसकी तरह यूज किए जाते हैं, determiners के लिए, डिटरमाइन करने के लिए बेसिकली नाउन को। और एक्सक्लेमेटरी का भी, जैसे कि what a beautiful scene या what a beautiful girl, तो यहाँ पे what a, such a, rather a, इन सभी का यूज हम determiners की तरह हमारे सेंटेंसेस में करते हैं। तो बेसिकली अगर मैं determiners की प्लेस के बारे में बात करूं, देखो एडजेक्टिव तो दोनों तरह के तरीके से यूज हो सकता है, एट्रीब्यूटिवली यूज हो सकता है, बहुत बार बता चुका हूं मैं ये बात, और प्रेडिकेटिवली भी यूज हो सकता है, यानी कि वर्ब के बाद भी यूज हो सकता है। लेकिन जब भी मुझे डिटरमिनर का यूज करना होगा तो हमेशा मैं उसको किससे पहले यूज करूंगा, नाउन से पहले यूज करूंगा, और वो नाउन से तुरंत पहले लगकर ही नाउन को क्वालिफाई करता है। क्या सर डिटरमिनर और एडजेक्टिव दोनों एक साथ लग सकते हैं? बिल्कुल लग सकते हैं मेरे भाई। जैसे कि मैंने बोल दिया the best player या अ गुड बॉय, तो यहाँ पे आ क्या है, मैंने क्या बोल दिया, अ गुड बॉय।
आ गुड बॉय, तो यहाँ पे जो ये बॉय है क्या है, नाउन है, और ये गुड क्या है हमारा, एडजेक्टिव है। और ये जिसकी मैं हमेशा बात करता हूं कि नाउन से पहले नाउन के लिए या तो एडजेक्टिव लगता है या आर्टिकल। इस आर्टिकल को हटाकर मैं किसी भी डिटरमिनर का यूज कर सकता हूं, जैसे कि ऑल गुड बॉयज, मैंने क्या लिख दिया, ऑल गुड बॉयज। तो सीधी सी बात मैं क्या कहूंगा, शॉर्टकट में अगर मैं आपको बताना चाहूं तो नाउन से तुरंत पहले लगे शब्द या तो एडजेक्टिव होंगे या डिटरमिनर्स होंगे, अगर वो किसके लिए लगे हैं, नाउन्स के लिए लगे हैं, नाउन को को डिटरमाइन या क्वालिफाई या मॉडिफाई कर रहे हैं। ठीक है, चलिए, और एडजेक्टिव कौन से होंगे, जिनकी हम डिग्रीज बना सकते हैं, और जिनकी डिग्रीज नहीं बना सकते हैं वो किसी तरीके से उसको डिटरमाइन कर रहा है तो वो determiners होंगे। तो types of determiners according to to their position, position के अकॉर्डिंग हम कैसे determiners को नाउन से पहले यूज करते हैं। देखो तीन प्लेस होते हैं जब हम determiners को यूज करते हैं। प्री determiners यानी कि ये हमेशा पहले नाउन फ्रेज की शुरुआत करते हैं। जैसे कि यहाँ पे कौन कौन से होते हैं, मल्टीप्लायर्स। मल्टीप्लायर्स क्या हो गए, जो हमारी फ्रीक्वेंसी बताते हैं, once, twice, thrice, four times, five times, six times, ये सारे के सारे क्या होते हैं, मल्टीप्लायर्स होते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे देख लिख दिया मनी जो है हमारा नाउन है, इससे पहले आर्टिकल the आ गया, उसके पहले क्या आ गया, थ्राइस, तो ये भी डिटरमिनर है और ये भी डिटरमिनर है, तो थ्राइस the money, यहाँ पे देखो इसकी पोजीशन सबसे पहले आएगी, तो इसको हम क्या बोलते हैं, प्री डिटरमिनर। देखो तीन पोजीशन होती है, अगर मैं तीन तरह के determiners एक साथ यूज करूं तो तीन पोजीशन होती है। एक तो प्री जो सबसे पहले लगती है, उसके बाद सेंटर जो बीच में लगता है या मिडल हम इसको बोल सकते हैं, और उसके बाद पोस्ट जो बाद में लगता है। तो तीनों पोजीशंस पे कौन कौन से आते हैं, क्यों बता रहा हूं ये, क्योंकि अगर आपने इसका अरेंजमेंट गलत कर दिया, फॉर एग्जांपल मैंने लिख दिया a half hour, a half hour, तो ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा मेरे भाई। क्यों गलत हो जाएगा, क्योंकि आर्टिकल जो है ये फ्रैक्शन के बाद आना चाहिए अगर पर्टिकुलर मैं किसी एक नाउन के बारे में बात करूं। जैसे कि अगर मैंने लिख दिया your both brothers, your both brothers, और ऐसे क्वेश्चन पेपर में बहुत पूछे जाते हैं।
Your both brothers, तो ब्रदर्स क्या हुआ, नाउन हुआ, लेकिन ये बोथ क्या है, ये बोथ प्री डिटर्मिनर है। प्री डिटर्मिनर की बात करें तो जो सबसे पहले लगता है डिटर्मिनर्स के अरेंजमेंट में उसको प्री डिटर्मिनर बोलते हैं, यानी कि बोथ सबसे पहले लगेगा, फिर योर लगेगा और फिर आपका ब्रदर्स लगेगा। तो इसमें आपको याद रखना प्री डिटर्मिनर्स कौन से है, मल्टीप्लायर्स, मल्टीप्लायर्स यानी कि वंस ट्वाइस थ्राइस जो हमारा फ्रीक्वेंसी को बताते हैं। Fractions, half, one fourth, one third, two two thirds, ऐसे एक्सप्रेशंस। इंटेंसिफायर्स जो हमारे एक्सप्रेशन को बताते हैं, जो एक्सक्लेमेशन को बताते हैं, जो एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस में एडजेक्टिव से पहले यूज होते हैं, जैसे व्हाट हुआ, सच हुआ, क्वाइट हुआ, क्वाइट होगा, रादर हुआ, ठीक है, ये सारे वर्ड्स इंटेंसिफायर्स होते हैं। उसके बाद अलग जो रह गए ये दो वर्ड्स को याद कर लेना, बोथ और ऑल। जब भी एक से ज्यादा एडजेक्टिव लगे या एक से ज्यादा डिटर्मिनेंट्स लगे, ये सबसे पहले लगते हैं, उसके बाद सेंटर वाले आते हैं। कौन से हैं सेंटर वाले या रेगुलर डिटर्मिनेंट्स जिसको हम बोलते हैं, वो क्या है आपके आर्टिकल्स हैं। नॉर्मली ये ही आपको नाउन से पहले नाउन को डिटरमाइन करते हुए दिखेंगे। डेमोस्ट्रेटिव, डेमोस्ट्रेटिव, डेमोस्ट्रेटिव कब कौन से होते हैं, जो पॉइंट आउट करते हैं, ये वाला वो वाला, ठीक है, this that these those, ये चार आपके हैं। डेमोस्ट्रेटिव एडजेक्टिव्स भी बोला जाता है इनको और डेमोस्ट्रेटिव determiners भी बोला जाता है। पोसेसिव, पोसेसिव यानी कि पोसेसिव में आपका क्या आ जाएगा, my, your, his, ये आपका प्रोनाउन से लेके यानी कि आपके नंबर के हिसाब से हमारा यूज किया जाता है। तो इसकी पोजीशन देखिए, यहाँ पे प्री डिटर्मिनर में मैंने यूज किया है आपको बताने के लिए। All the time, all that money, both my friends, यहाँ पे बोथ क्या है, प्री है, ये क्या है, सेंट्रल है, एंड then हमारा नाम। इसके बाद पोस्ट determiners आ जाते हैं, जो कार्डिनल नंबर हैं। कार्डिनल नंबर्स कौन से होते हैं, कार्डिनल एडजेक्टिव्स कौन से होते हैं, इसको हम क्या बोलते हैं, कार्डिनल एडजेक्टिव्स। कार्डिनल कौन से होते हैं, जो हमारा नंबर बताते हैं, गिनती बताते हैं, यानी कि one two three five six जो नंबर होता है ना सेंटेंस में, उस नंबर को हम कार्डिनल एडजेक्टिव बोलते हैं। इस बात का ध्यान रखेंगे। या इसको न्यूमरल एडजेक्टिव भी बोला जाता है। क्या बोला जाता है, न्यूमरल एडजेक्टिव भी बोला जाता है। पेपर में कई बार है ना नाम भी पूछ लिया जाता है कि ये किस तरीके का एडजेक्टिव है या किस तरीके का ये डिटर्मिनर है। तो कार्डिनल determiners कौन से होते हैं, जो वन है, टू है, थ्री है, जो नंबर को रिप्रेजेंट करते हैं। उसके बाद ऑर्डिनल्स कौन से होते हैं, जो ऑर्डर को बताते हैं। ऑर्डर यानी कि फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, लास्ट, जो लास्ट होता है वो भी हमारा क्या होता है, एक ऑर्डिनल होता है। और क्वांटिफायर्स यानी कि क्वांटिटी से बना है ये, क्वांटिटी से बना है। क्वांटिटी की बात करें या तो ये इसकी क्वांटिटी बताएगा, ठीक है, या वो इनडेफिनिट क्वांटिटी भी बता सकता है, जैसे कि ऐसे डायरेक्टली बता दिया some, any, no, little, few, ठीक है। ये सभी तरीके के जो होते हैं ये पोस्ट DETERMINERS होते हैं। यानी कि अगर मैं तीनों तरह के DETERMINERS का यूज करूं, ऑल my five cars, देखो मेरे पास इतनी कार्स तो नहीं है, पांच तो नहीं है, लेकिन है ना कुछ तो हो ही सकता हूं ऐसा लिख के, तो ऑल my five cars, तो ऑल पहले आएगा, ऐसे बिल्कुल भी नहीं लिख सकता मैं my all five cars या my five all cars या फाइव ऑल my cars, ऐसा लिखना गलत हो जाएगा। अरेंजमेंट वो है हंड्रेड परसेंट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला क्वेश्चन यहीं से बनता है, all my five cars, the first rank, the few friends, ठीक है, अंडरस्टूड। चलिए अब बात करते हैं some और any की। some और any बहुत ज्यादा कंफ्यूज करता है बच्चों को और बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो टाइम कम है, ये कल मैं वीडियो नहीं डाल पाया क्योंकि कल पूरा दिन लग गया मुझे और आज का भी पूरा दिन लग गया। जितना भी समय मुझे इसको बनाने में लगा है उससे ज्यादा, उससे तो दस गुना कम समय लगेगा इस वीडियो को बनाने में, ठीक है। और आपको आ, मैं बता दूं कल से मैं इसकी वो तैयार कर रहा था अलग अलग बुक से। some और any, some और any देखो दोनों तरीके से यूज होते हैं। इसकी वीक फॉर्म भी होती है और इसकी स्ट्रॉन्ग फॉर्म भी होती है। वीक फॉर्म और स्ट्रॉन्ग फॉर्म कैसे पहचानते हैं, बेसिकली ये डिपेंड करता है इसके मीनिंग के ऊपर। देखो some और any का आ, हिंदी मीनिंग कभी भी हमें लेकर के, हिंदी मीनिंग कभी भी लेकर के कभी भी क्वेश्चन को ठीक अटेम्प्ट नहीं करना चाहिए। कभी भी ट्रांसलेशन मेथड से हमें कभी भी क्वेश्चन को अटेम्प्ट नहीं करना चाहिए, ग्रामेटिकल क्वेश्चन को हमेशा उसके लॉजिक लॉजिक को फॉलो करना चाहिए। अब some और any की अगर मैं बात करूं ना, तो कुछ जो होता है, कुछ यानी कि थोड़ा या कुछ को अगर रिप्रेजेंट किया जाता है तो some and any का यूज किया जाता है। बताने के लिए बता रहा हूं, सिर्फ आपको समझने के लिए बता रहा हूं, लेकिन यूज आपको इसकी इस तरीके से बिल्कुल भी नहीं करना है। कैसे यूज करना है, अगर सेंटेंस में किसी एक इनडेफिनिट क्वांटिटी का हमें पता लगाना है, इनडेफिनिट इनडेफिनिट क्वांटिटी है, हमें उसकी लिमिट का नहीं पता है, ठीक है, वो कितनी है और कितनी नहीं है, तो हम हमेशा some और any का यूज करते हैं। और जब हमें स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग फॉर्म का यूज करना है तो सर्टेन या पर्टिकुलर किसी एक चीज को डिफाइन करने के लिए हम some और any का यूज करते हैं। एग्जाम्पल से समझते हैं, ठीक है, दोनों एग्जाम्पल मैंने आपके सामने दे दिया है।
I have some pens, यानी कि हमें सिर्फ बताने कितने पेन है हमें नहीं पता, लेकिन मेरे पास कुछ पेन हैं, ठीक है। यहाँ पे हमें बताना है कि पेन की क्वांटिटी हमें पता नहीं है, लेकिन कुछ तो क्वांटिटी है, कम है ज्यादा है वो हमें नहीं पता है। अगर कम होती तो हम फ्यू का यूज करते, लेकिन यहाँ पे फ्यू का यूज क्यों नहीं करेंगे, क्योंकि हमें क्वांटिटी को कम नहीं बताना। ज्यादा का यूज करते तो मैनी का यूज करते। हमें ना तो ये पता है कि ज्यादा क्वांटिटी है और ना ही हमें ये पता है कि कम क्वांटिटी है, तो हम किसका यूज करते हैं, some और any का। अच्छा, some का कब यूज करते हैं और any का यूज कब करते हैं वो अभी पढ़ेंगे, लेकिन आप सबसे पहले इसकी स्ट्रॉन्ग और वीक फॉर्म देखिए, ठीक है, क्योंकि कई बार है ना इससे भी क्वेश्चन बनता है। I don't have any plan, मेरे पास कोई प्लान नहीं है, यानी कि ना तो ज्यादा प्लान है ना कम प्लान है, किसी भी तरीके का कोई भी प्लान नहीं है, तो हम यहाँ पे किसका यूज कर रहे हैं, any का। अब सर्टेन या पर्टिकुलर किसी चीज को दिखाना है, देखो some चाइल्ड, यानी कि इसने यहाँ पे इस चाइल्ड को as a definite article the की तरह यूज किया है, यानी कि some का यूज यहाँ पे आर्टिकल the की तरह किया गया है। तो यहाँ पे वो पर्टिकुलर चाइल्ड की बात कर रहा है जो वहां पे पीछे मेरे, जैसे कि मैं ट्रेन में जा रहा हूँ, ट्रेन में वो मेरे पीछे वाली बर्थ पे बैठा है और वो लगातार रोए जा रहा है और उसकी वजह से ही मैं सो नहीं पाया हूँ। तो यहाँ पे इस चाइल्ड को क्या बता दिया गया है, सर्टेन बता दिया गया है या पर्टिकुलर बता दिया गया है। यानी कि आपके ऑप्शंस में अगर डेफिनेट आर्टिकल the का यूज ना हो और उसको ऐसे बताना है कि मेरे लिए वो अननोन भी है लेकिन डेफिनेट भी है, तो हम किसका यूज करेंगे, some का यूज करेंगे। इसी तरीके से हम स्ट्रॉन्ग फॉर्म ऑफ any का यूज करते हैं जब हमें किसी चीज के बारे में बताना है, किसी पर्टिकुलर थिंग के बारे में बताना है या पर्सन के बारे में बताना है, लेकिन उस मैटर नहीं करता है कौन है वो, हम सिर्फ उसकी टाइप को डिफाइन करते हैं यहाँ पे। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे any cold drink can make you sick, भाई कोल्ड ड्रिंक कोई भी हो, इस नाउन को कैसे डिफाइन कर दिया कि कोल्ड ड्रिंक की, की पूरी की पूरी जो स्पीसीज है, यानी कि जो कास्ट है, इसका जो टाइप है, इस टाइप, इस कॉमन नाउन को जब मैंने डिफाइन कर दिया कि इसमें से कोई भी हो सकता है, ठीक है, कोई भी आपको बीमार कर सकता है if you drink it excessively. बात समझ में आई? कोई भी कोल्ड ड्रिंक हो, यानी कि पूरी की पूरी कास्ट या टाइप को जब मैं डिफाइन करता हूं सर्टेनिटी दिखाने के लिए, तो हम किसका यूज करते हैं, any का यूज करते हैं। अंडरस्टूड? चलिए आगे चलते हैं, अब इसके कुछ रूल्स पढ़ते हैं, कहाँ पे any का यूज करना है और कहाँ पे some का यूज करना है। तो मैंने वीक फॉर्म और स्ट्रॉन्ग फॉर्म आपको बता दी है, उसको ध्यान में रखते हुए सभी क्वेश्चंस को हम अभी ट्राई करेंगे। some और any का यूज कब होता है? देखो हंड्रेड परसेंट आप ये मान के चलना है कि जो some का यूज होता है ना वो हमेशा सिर्फ और सिर्फ अफर्मेटिव सेंटेंस में किया जाता है। ये है बेसिक रूल, ठीक है। अफर्मेटिव सेंटेंस जिसको आप सिंपल सेंटेंस या positive sentence of any assertive sentence बोलते हैं। असर्टिव सामान्य वाक्यों में जब हम पॉजिटिव सेंटेंस में अगर आ, किसी अनसर्टेन चीज का हमें जिक्र करना है, इंडेफिनिट थिंग का हमें जिक्र करना है जिसकी क्वांटिटी के बारे में हमें पता नहीं है, तो हम हमेशा किसका यूज करेंगे? some का यूज करेंगे। और उसी सेंटेंस का अगर हम नेगेटिव फॉर्म देखेंगे या इंटेरोगेटिव फॉर्म देखेंगे तो हम वहां पे किसका यूज करते हैं? any का यूज करते हैं। तो यहाँ पे इन नेगेटिव और इंटेरोगेटिव सेंटेंस में हमेशा any का यूज करेंगे और some का यूज कहाँ करेंगे? जहां पे अफर्मेटिव सेंटेंस का यूज किया गया है। तो there is some, ये पॉजिटिव सेंटेंस है, तो वाटर क्या है हमारा नाउन, इस नाउन को कैसे बता दिया? some water, हमें नहीं पता ज्यादा या कम, तो some water in the tank. तो there are there are not there are not any doubt regarding this matter. तो यहाँ पे डाउट्स, कोई भी डाउट नहीं है, नेगेटिव आ गया और इंटेरोगेटिव आ गया तो some नहीं यूज होगा, any का यूज होगा। यानी कि इन सेंटेंसेस में any को हटा के अगर some लगा दूंगा तो ये क्वेश्चन क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा। और इसी तरीके से आपका एरर पूछा जाता है या फिल इन the blank पूछा जाता है। तो पॉजिटिव सेंटेंस हो तो आपको some भरना है और नेगेटिव सेंटेंस हो तो आपको any भरना है। अब some का यूज किसके साथ किया जाता है? some का यूज हमेशा प्लुरल काउंटेबल नाउन के साथ किया जाता है और अनकाउंटेबल नाउन के साथ किया जाता है। यानी कि some और any, कई बच्चे बहुत बार दुखी होते हैं, परेशान होते हैं कि सर जिस नाउन से पहले some लगा है उस नाउन की क्वालिटी कैसी होगी। क्वालिटी बताने का मतलब यानी कि जो नाउन्स होते हैं उनको ही काउंट किया जा सकता है, बाकी किसी भी पार्ट्स ऑफ स्पीच को काउंट नहीं किया जा सकता है, गिनती नहीं की जा सकती है, क्योंकि गिनती जो होती है वो पर्टिकुलर थिंग्स की, पर्सन की, प्लेसेस की ही की जा सकती है। तो name of a person, place और थिंग क्या होता है? नाउन होता है। तो काउंटिंग जो हो सकती है वो नाउन की की जा सकती है, और काउंटिंग के बेस्ड पे जो नाउन होगा वो दो तरह का होगा, काउंटेबल नाउन हो गया और आपका अनकाउंटेबल नाउन हो गया। तो some के बाद दोनों तरह के नाउन लगते हैं, काउंटेबल भी लगते हैं और अनकाउंटेबल भी लगते हैं। यूजुअली निन्यानवे पॉइंट नौ नौ परसेंट हर सेंटेंस में जो अनकाउंटेबल नाउन तो अपने आप में सिंगुलर हो गया, लेकिन जो काउंटेबल नाउन होगा वो हमेशा किस में लगेगा, प्लुरल फॉर्म में लगेगा। कभी भी सिंगुलर फॉर्म की आ, का यूज हम some के बाद नहीं करेंगे। तो अगर यहाँ पे some के बाद सिर्फ बुक का मैं यूज कर लूंगा तो ये जो हो जाएगा गलत हो जाएगा। आपको इस बात का ध्यान रखना है। सर अभी अभी तो आपने क्या बताया था पीछे, अभी अभी बताया था कि some child, some child was crying, तो ये जो चाइल्ड है ये तो सिंगुलर है सर, यहाँ पे आगे आपने जाके बता दिया कि प्लुरल नाउन का यूज होगा। दोनों में डिफरेंस समझो, वहां पे वीक फॉर्म ऑफ some का यूज हुआ है और वीक फॉर्म ऑफ some यानी कि इनडेफिनेट क्वांटिटी हमें बतानी है सिर्फ, और यानी कि इनडेफिनेट क्वांटिटी बतानी है तो कुछ भी सर्टेन हमें नहीं करना है, यानी कि some का यूज हम आर्टिकल the की तरह नहीं कर रहे हैं। आर्टिकल the की तरह यूज करते हुए वो आ, हमारा प्लुरल नाउन से भी पहले यूज हो सकता है और सिंगुलर नाउन से भी पहले यूज हो सकता है। लेकिन जब हम उसकी वीक फॉर्म का यूज करेंगे तो इस बात का ध्यान रखना है कि some हमेशा काउंटेबल नाउन से पहले यूज होता है, लेकिन सिंगुलर से नहीं प्लुरल से। डेफिनेट करना है किसी एक नाउन को तो हम some का सिंगुलर नाउन से पहले भी यूज कर सकते हैं। any का यूज कहाँ होएगा सर? any का यूज मेरे भाई फिर से वही बात है, any के बाद जो भी नाउन लगा है वो काउंटेबल भी हो सकता है, ठीक है, और वो अनकाउंटेबल भी हो सकता है। अब अनकाउंटेबल नाउन से पहले तो लग गया, उसमें तो कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि उसका सिंगुलर और प्लुरल नहीं बनाया जा बनाया जा सकता, लेकिन काउंटेबल नाउन का तो सिंगुलर प्लुरल बनाया जा सकता है। तो सिंगुलर प्लुरल की बात करें तो हमेशा any के बाद सिंगुलर नाउन का ही यूज होता है, कभी भी प्लुरल नाउन का यूज नहीं होगा। यानी कि अगर इस टेस्ट की जगह मैं टेस्ट लिख देता तो यहाँ पे ये क्या हो जाता, गलत हो जाता। अंडरस्टूड? चलिए आगे चलते हैं। अब अभी अभी हमने पढ़ा था कि हमारा जो सेंटेंस में अगर नेगेटिव सेंस है, नेगेटिव सेंस की बात अगर हम करें, यानी कि नेगेटिव हमारा सेंटेंस है वो किसी भी तरीके से नेगेटिव बन रहा है, चाहे तो हम not adverb का यूज कर रहे हैं उसके अंदर, किसका यूज कर रहे हैं, not adverb का यूज कर रहे हैं उसके अंदर, या नो का यूज कर रहे हैं जो हमारे एडजेक्टिव या determiner की तरह यूज किया जाता है, जिसको हम आगे जाके पढ़ेंगे। तो सीधी सी बात है, नो, not, never तो हमें आसानी से पता चल जाएंगे, लेकिन कुछ ऐसे वर्ड्स भी होते हैं जो अपने आप में नेगेटिव होते हैं, जो पॉजिटिव सेंटेंस को भी नेगेटिव फॉर्म में कन्वर्ट कर देते हैं विद अफर्मेटिव स्ट्रक्चर।
अफर्मेटिव स्ट्रक्चर का मतलब क्या है, वहां पे वो नोट का नहीं, वो नोट नहीं लगाते, ये खुद में ही नेगेटिव होते हैं, जैसे कि hardly, scarcely, barely, seldom, rarely, without. यानी कि अगर ये वर्ड्स हमारे सेंटेंस में आ जाए ना और आपको some और any भरना है, तो आप कभी भी some का यूज नहीं करेंगे, क्योंकि ये सारे के सारे वर्ड्स क्या बताते हैं, सेंटेंस को क्या बना देते हैं, नेगेटिव बना देते हैं। तो अगर हम यहाँ पे इन सेंटेंसेस में some का यूज कर लेंगे तो ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, वेरी रॉन्ग, वेरी इनकरेक्ट। ठीक है। He has scarcely any evidence to prove his innocence, उसके पास कोई भी एक ऐसा एविडेंस नहीं है, यानी कि ये नेगेटिविटी को शो करते हैं, यानी कि नेग्लिजेंस को शो करते हैं, यानी कि वो काम हुआ ही नहीं है। इस तरीके से हम इन वर्ड्स का यूज करते हैं विदाउट यूजिंग not. सीधी सी बात है, ये अपने अपने में नेगेटिव है तो इनके साथ नॉट और नो का भी यूज नहीं होगा, यानी कि यहाँ पे he has not scarcely any evidence अगर यूज कर लेता हूं तो भी हमारा सेंटेंस में एरर हो जाएगा, गलत हो जाएगा। ठीक है, चलिए बहुत ब्रीफली और बहुत ही अच्छा कंटेंट देने की कोशिश कर रहा हूं कि कम टाइम में ज्यादा क्वेश्चंस मैं आपको करवा पाऊं, बड़ी बड़ी घुमा फिरा के बातें ना करूं, टू the point बातें करके आपको क्वेश्चन समझाने की कोशिश कर रहा हूं। प्रैक्टिस आप प्रैक्टिस सेट से कर सकते हैं, सारे इस तरह के क्वेश्चन डाल रखे हैं मैंने, उससे आराम से आपके कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे। ये वीडियो देखिए, नोट्स अच्छे से पढ़िए और जाके टेस्ट दीजिए, आपका क्वेश्चन ये कंप्लीट हो जाएगा। any को अफर्मेटिव सेंटेंस में भी यूज किया जा सकता है। पेपर में क्वेश्चंस कैसे आते हैं, देखो पहले वाले सेंटेंस में मैंने, पहले वाले रूल में मैंने आपको क्या बताया, पहले वाले कॉन्सेप्ट में क्या बताया कि ये सारे के सारे वर्ड्स नेगेटिव है, यानी कि पॉजिटिव सेंटेंस भी नेगेटिव हो जाता है लेकिन लगता नहीं है। तो सीधी सी बात है, पेपर में आने के बहुत ज्यादा चांसेस है। इसी तरीके का दूसरा हम सेंटेंस लेके आए हैं कि भाई any का यूज तो नेगेटिव और इंटेरोगेटिव सेंटेंस में ही होता है, लेकिन उसको पॉजिटिव सेंटेंस में भी हम यूज कर सकते हैं। कब कर सकते हैं? अगर हमने इंप्लाइड कंडीशन का यूज किया हो। इंप्लाइड कंडीशन का मतलब क्या है, हम कंडीशन देते हैं और उसके डिपेंडेंट कोई क्लोज यानी कि सबऑर्डिनेट क्लोज में हम उसको प्रिंसिपल क्लोज में हम उसको एक्शन, उसका रिस्पोंडेंट एक्शन करने की कोशिश करते हैं। For example, if there is any rain, अगर बारिश हुई, यानी कि ये पॉजिटिव सेंटेंस में यूज हुआ है, ठीक है, it will clear by day, वो क्लियर हो जाएगा उस समय तक। दूसरे क्वेश्चन से समझने की कोशिश करते हैं। If I face any problem I will call you, अगर मुझे कोई भी प्रॉब्लम होती है, यानी कि वैसे तो होगी नहीं, पॉजिटिव सेंस में क्या है, वैसे तो होगी नहीं, अगर हुई तो, ठीक है। तो इस तरह की सेंस में जब हमें इंप्लाइड यानी कि इंप्लाई कर रखा, ऐसा हुआ तो मैं ये काम करूंगा। तो इंप्लाइड कंडीशन में हम any का यूज पॉजिटिव सेंटेंस में कर सकते हैं। याद रखना if clause मिलेगा, if clause के अंदर some का यूज नहीं करना है, हमें any का यूज करना है। सिंपल सी पहले कंसेप्ट सीखा, अब क्वेश्चन सीखते हैं। If clause में जब भी हम कंडीशन देते हैं तो वहां पे some का यूज नहीं करते हैं, हम हमेशा किसका यूज करते हैं, any का यूज करते हैं। Any को फिर से हमने अफर्मेटिव सेंटेंस में यूज कर लिया। कैसे किया? If it doesn't matter who और विच, ये तो हमने पहले ही बता दिया था। जैसे कि हमने क्या बताया था, some का यूज हम सिंगुलर काउंटेबल नाउन से पहले कर सकते हैं अगर हम some का यूज एज आर्टिकल दा की तरह कर रहे हैं। यहाँ पे भी any का यूज हम कर सकते हैं पॉजिटिव सेंटेंस में, ठीक है। कैसे यूज कर सकते हैं? जब हमें उस उस सेंटेंस में उस नाउन के टाइप से कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। Any student caught copying who will will be punished, यहाँ पे इस स्टूडेंट में कोई भी हो, any कोई भी हो, कोई भी फर्क नहीं पड़ता, कोई भी स्पेशल प्रेफरेंस किसी को भी नहीं दी जाएगी। कोई भी स्टूडेंट अगर पकड़ा गया ना तो हम उसको पनिश कर देंगे। तो यहाँ पे some का यूज करना लॉजिकली और ग्रामेटिकली क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। देखो पॉजिटिव सेंटेंस है फिर भी any का यूज कर रहे हैं, क्योंकि एक तरीके से हम यहाँ पे वार्निंग दे रहे हैं या एक तरीके से हम उस स्पीसीज या उस क्लास में से किसी भी एक पर्टिकुलर एक्शन को, किसी भी एक पर्टिकुलर नाउन को डिफाइन कर रहे हैं। अटेम्प्ट any five questions, कोई भी पांच क्वेश्चन आप कर सकते हैं, चूज कर सकते हैं। Give me any book you like, कोई भी बुक दे सकते हो, आपकी कोई भी कंडीशन अप्लाई नहीं है कि यही बुक देनी है, कोई भी दे सकते हो, कोई ही किसी भी चीज को चूज कर सकते हैं, ठीक है। चलिए इंटेरोगेटिव सेंटेंस में हम some का यूज करते हैं, any का यूज नहीं करते। किस तरीके के सेंटेंसेस में? जब हम रिक्वेस्ट करते हैं या किसी को कुछ ऑफर करते हैं। अभी अभी हमने पढ़ा था, देखो सारे जो है ना पेपर में जो क्वेश्चंस आते हैं वो एक्सेप्शंस से आते हैं। तो ये जो सेंटेंसेस हैं ये पहले बेसिक रूल की या बेसिक ग्रामर की सारी की सारी एक्सेप्शंस है, ठीक है। देखते हैं क्या बोलता है कि हम जब भी, देखो डायरेक्ट ट्रिक बता देता हूं, जब भी हम सेंटेंस में रिक्वेस्ट करेंगे या किसी भी चीज को ऑफर करेंगे, और जब भी हम रिक्वेस्ट करते हैं हम किसका यूज करते हैं, हम मॉडल्स का यूज करते हैं, वुड का और विल का। जब भी हम किसी भी चीज का रिक्वेस्ट करते हैं या किसी भी चीज को ऑफर करते हैं, for example would you like to take tea, would you like to take tea, ठीक है, टू टेक टी। तो यहाँ पे मैंने टी ऑफर की है। ऑफर हम जब करते हैं या रिक्वेस्ट जब हम करते हैं तो हमेशा किसका यूज करते हैं इंटेरोगेटिव फॉर्मेट में? वुड और विल का यूज करते हैं। यानी कि ऐसे सेंटेंस जो रिक्वेस्ट कर रहे हैं या ऑर्डर ऑफर कर रहे हैं किसी भी चीज को, तो हम वुड और विल का यूज करेंगे और यहाँ पे कभी भी हम any का यूज नहीं करेंगे। वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। दूसरी बात, एक तरीके से इस तरीके से भी याद कर सकते हो, जब भी हम कोई खाने या पीने की चीजें ऑफर करते हैं तब हम कभी भी any का यूज नहीं करते। खाने पीने की चीजें या पॉजिटिव सेंस में जब हमें आंसर मिलने की उम्मीद होती है, उसके बारे में भी बात करेंगे, तो हम हमेशा some का यूज करते हैं, क्योंकि some पॉजिटिव थिंकिंग को बताता है। क्योंकि हम जब खाने पीने की चीजें ऑफर करते हैं ना, तो हम ऐसा आ, मानते हैं कि सामने वाला भी हाँ भरेगा और हम भी उसको रिप्लाई में हाँ ही देंगे। तो खाने पीने की चीजों में या ऐसे क्वेश्चन में जिसमें उम्मीद हाँ के रिप्लाई की होती है, तो हमेशा some का यूज किया जाता है, any का यूज नहीं किया जाता। नेक्स्ट बात करते हैं, अगर इंटेरोगेटिव सेंटेंस है तो some और any दोनों का यूज हो सकता है, लेकिन कंडीशन क्या है? कंडीशन है अगर क्वेश्चन का अंदर अगर क्वेश्चन के अंदर एक्सपेक्टेशन किसकी है, एक्सपेक्टेशन यस की है कि जो स्पीकर ने पूछा है वो काम हो जाएगा, ठीक है, कि आंसर हाँ में आने वाला है, तो हम some का यूज करेंगे। और अगर एक्सपेक्टेशन के अपोजिट कोई काम होता है, यानी कि जो अपोजिट काम हो गया एक्सपेक्टेशन के, कि भाई फायदा होगा होने वाला था लेकिन नुकसान हो गया, तो हम किसका यूज कर रहे हैं, any का यूज करते हैं। क्वेश्चन से ज्यादा समझते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपका सभी का सिलेक्शन हो गया और आप होस्ट हैं, तो मैं आपके आपने मुझे बुलाया, सर सिलेक्शन हो गया, चलो आपको पार्टी देते हैं, चलो सर हमारे घर आ जाओ पार्टी ले लो, और है ना आपको इनवाइट करते हैं, तो मैं आपके घर आऊंगा। जैसे कि शुरुआत कर ली, फॉर एग्जाम्पल कई लोग ऐसे होंगे जिनकी शादी नहीं हुई है, तो फॉर एग्जाम्पल वेडिंग पे उन्होंने मुझे बुला लिया, ठीक है, तो मैं गेस्ट हूं, आप होस्ट हैं। आप मुझसे पूछेंगे जाते ही would you like to some would you like some soup, तो यहाँ पे पहले जाते ही ऑब्वियसली मैं पहली बार आपके घर गया हूं, तो जो भी आप ऑफर करेंगे तो मेरा आंसर तो क्या होगा, हाँ बिल्कुल मैं ले लूंगा। तो यहाँ पे आंसर क्या है, यस का है। तो हम मैं यहाँ पे एक्सपेक्टेशन क्या है मेरे से कि मैं वो चीज ले लूंगा या खा लूंगा, तो यहाँ पे some का यूज हुआ है। बात समझ में आई। और दूसरा हमारा क्या है कि जैसे मेरा खाना हो गया, एक घंटे से मैं चले जा रहा हूं और मैंने बहुत सारा खाना खा लिया, अब इसके बाद आखिरी में फिर से आपके घर वाले या आपके फैमिली मेंबर मुझसे पूछते हैं कि सर और लोगे, तो भाई पेट थोड़ी फाड़ना है, तो यहाँ पे मेरा आंसर नो ही आने वाला और सामने वाले को भी पता है, तो सामने वाला भी वुड या विल का यूज नहीं करता है, वुड या विल के अलावा कुछ भी प्रेपोजिशन हेल्पिंग वर्ब का यूज करेगा, वो विल और वुड का यूज नहीं करेगा। तो डायरेक्टली ट्रिक क्या हो गई, ऐसे इंटेरोगेटिव सेंटेंस जो वुड से शुरू होते हैं या will say शुरू होते हैं, मोस्टली ध्यान देना है, लेकिन सेंटेंस को ध्यान से पढ़ना है आपको, सेंटेंस को ऑब्जर्व करना है। ये तो डायरेक्टली उन बच्चों के लिए है कि जो भाई ज्यादा दिमाग लगाना ही नहीं चाहते, हमें तो ट्रिक बता दो। ऐसे सेंटेंस जो विल और वुड से शुरू होते हैं, जो रेफरेंस देते हैं किसी रिक्वेस्ट का या ऑफर का किसी भी फॉर्म में, ऐसे सेंटेंसेस में हमेशा some का यूज किया जाता है। किसका यूज किया जाता है? some का यूज किया जाता है। और ऐसे इंटरोगेटिव सेंटेंस जिसमें वुड और will say शुरुआत नहीं हो रही है, वो सारे के सारे मोस्टली ऐसा माना जाता है कि नेगेटिव सेंस में यूज होते हैं, तो वहां पे किस किसका यूज होगा? any का यूज होगा। बात समझ में आई? चलिए आगे चलते हैं। नेगेटिव इंटरोगेटिव स्ट्रक्चर, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, पेपर में आता ही आता है, ठीक है। फिर से बात वही है, तरीका अलग है। Negative interrogative sentence, negative interrogative sentence का मतलब क्या है? जब हम कॉन्ट्रैक्शन का यूज करते हैं, यानी कि सेंटेंस नेगेटिव भी है और इंटेरोगेटिव, यानी कि हेल्पिंग वर्ब का सब्जेक्ट से पहले यूज हुआ है और नोट का भी यूज हुआ है, ठीक है। यस में आंसर आएगा तो some लगेगा और नो में आंसर आएगा तो any लगेगा। फिर से वही बात है कि हमें सेंटेंस का एनालिसिस करना है कि इसका जो आंसर आने वाला है इंटेरोगेटिव सेंटेंस का, वो यस में आने वाला है या नो में। यस में आया तो some लगेगा और नो में आया तो any लगेगा। चलिए आगे चल, आ, चलते हैं। जब भी इनडेफिनेट क्वांटिटी को हमें बताना है किसी भी सेंटेंस में, देखो कई बार है ना ऐसा ऑप्शन भी आ जाता है, some लगा दिया, any लगा दिया, मैनी लगा दिया और एक ऑप्शन दे दिया नो वर्ड नीडेड या नो वर्ड, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चन का भी ध्यान रखना है, क्वेश्चन से ही हम इसको पढ़ते हैं। ऐसा अगर हमारा सेंटेंस आ जाए जिसके अंदर नाउन के अंदर इनडेफिनेट क्वांटिटी की बात करते हैं, ठीक है, और इनडेफिनेट क्वांटिटी की हमें जरूरत है या हमें रिप्लाई करना है उस चीज का, तो उस लार्ज क्वांटिटी के लिए हम कभी भी some का या any का यूज नहीं करेंगे। some और any का यूज हम कम करते जब करते, इनडेफिनेट क्वांटिटी तो है लेकिन वो इतनी ज्यादा नहीं है जितनी हमें जितनी हमें बहुत ज्यादा बताने की जरूरत है। वो कुछ है, ना तो ज्यादा है ना कम है, कुछ है, ठीक है, उसकी क्वांटिटी डेफिनेट हमें पता नहीं है। लेकिन यहाँ पे देखो, इस सेंटेंस को ध्यान से देखते हैं। We need some help from international community, we need some tents, some medicine, some blankets, some food. अब यहाँ पे इंटरनेशनल कम्युनिटी की बात कर रहा है और इंटरनेशनल कम्युनिटी की बात करते हुए क्या बोल रहा है कि हमें हेल्प की जरूरत है। अब मेरे भाई जैसे एड की जरूरत होती है, जैसे भाई आ, सुनामी आ जाती है, या मेरे भाई ये भूकंप आ जाता है, अर्थक्वेक आ जाता है, या इसी नेचुरल कैलेमिटी हो जाती है, इस तरीके से में जब हमें indefinite number number of support की जरूरत पड़ी है, तो इस जगह पे हम सम की जरूरत, सम को यूज नहीं करेंगे क्योंकि वो इतनी ज्यादा क्वांटिटी को रेफर नहीं करेगा। अंडरस्टूड? तो यहाँ पे कहीं भी, भी किसी भी डिटरमिनर का यूज नहीं होगा। नेक्स्ट बात करते हैं some kind of, some kind of, some type of, some form of, some sort of, इस तरीके का जब स्ट्रक्चर आता है तो हम वहां पे सम का यूज करते हैं, any का यूज नहीं करते हैं। We can hope for some kind of agreement, तो यहाँ पे पॉजिटिव रिस्पॉन्स है, तो यहाँ पे इस तरह के स्ट्रक्चर में हम किसका यूज करते हैं, सम का यूज करते हैं। नेक्स्ट, my favourite, बहुत सारी बुक्स में आपको नहीं मिलेगा, बहुत बार पेपर में आ जाता है, मुश्किल मुश्किल पेपर्स में आता है। ये एक्सप्रेशंस होते हैं, फिक्स एक्सप्रेशन है। Some friends you are, some helps he was, ये एक तरीके से क्या है, उल्टा है, उल्टा आयरनी की तरह यूज किया गया है एक तरीके से, यानी कि कहना कुछ और चाहता है और कह कुछ और रहा है। Some फ्रेंड्स you are, जब हम जैसे कोई दोस्त हमारी मदद नहीं करता ना, तो हम बोलते हैं यार बड़ा अच्छा दोस्त है तू मेरा। फॉर एग्जाम्पल मैंने उससे पैसे मांगे, यार तू मेरा बड़ा अच्छा दोस्त है, ठीक है, तूने मेरी बड़ी हेल्प की। ऐसे जब हम बोलते हैं तो इस एक्सप्रेशन को यूज करते हैं, सम फ्रेंड you are या सम हेल्प्स he was. तो यहाँ पे जब हमें नेगेटिव सेंस में बात करनी होती है तब भी हम इस एक्सप्रेशन का यूज करते हैं, you won't help me, some friend you are, यानी कि अनोइंग वे में हम इसका इसका यूज करते हैं। चलिए आज के लिए मेरे ख्याल में बहुत ज्यादा हो गया है, बहुत आ, आ, मुश्किल मुश्किल कॉन्सेप्ट्स जो है ना एक ही वीडियो में बहुत जल्दी जल्दी कवर करवाने की कोशिश की है, क्योंकि ये आपका एक तरीके से मैं मेरी तरफ से रिवीजन है और इससे ज्यादा मेरे ख्याल में कोई क्वेश्चन आपका नहीं पूछा जाएगा। मैं ऐसा श्योर करता हूँ। ऐप पे जाइए, इसकी प्रैक्टिस कीजिए। जो बच्चा प्रैक्टिस नहीं कर रहा है ना वो बाकी बच्चों से दस नंबर पीछे है, पहले बता रहा हूँ। ठीक है, आज के लिए इतना ही। Have a nice day and take care. जय हिंद, जय भारत, बाय।